है क्यूटीज इस मी प्रियंका एंड वेलकम बेक तो माई चैनल और गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं शिफा सिद्की को सौरी बोलना चाहती हूं जो कि मेरी सब्सक्राइबर है मुझे बहुत सब्पोर्ट करती है बट गाइस मैं उसे सौरी बोलना चाहती हूं कि कि वो रिक्वेस्ट कर रही थी कि दी आप हम डेकॉर हैक्स पर वीडियो बनाओ और वो वीडियो में शूट नहीं कर पा रही थी मुझे थोड़ा सा टाइम लग गया तो दियर मैं आपको सौरी बोलना चाहती हूं प्लीज आप थोड़ा सा एडजस्ट करो मेरे साथ मैं थोड़ा सा टाइम लग जाता है क्यूंकि सबकी रिक्वेस्ट् अलग बला घुटी है और मुझे सबकी रिक्वेस्टी वीडियो से चलडी से बना कर रे घुरी करनी होती है तो घाइस पलीज आप थोड़ा सा मुझे सबपोर्ट किय निन्हीं करो ऐसा कभी नहीं हो कि मैं स सबकी requested videos जरूर लेकर आऊंगी बद थोड़ा से time के साथ मुझे time लग जाता है सबकी request पूरी करने में तो मैं Shifa को दिल से sorry बोल रही हूँ I'm sorry dear मुझे थोड़ा सा time लग या इस video को shoot करने में but finally आज मैं लेकर आई हूँ home decor hacks सिर्फ आपकी request पर and I hope आपके लिए ये video बहुत useful रहेगी और आप भी ready कर सकते हो ऐसे home decor ideas अपने घर पर और शीखा के साथ साथ मैं अपने सभी subscribers को बोलना चाहती हूँ कि मैं आपकी सभी requested videos जरूर पूरी करूंगी but guys आप थोड़ा सा मेरे साथ adjust करना और जो वीडियो आपको ना अच्छी लगे तो मिझे comment करके जरूर बताना मैंसे और जरूर इंप्रूव करने की कौशिश करूंगी और अब हम start करते हैं हमारे home decor hacks but make sure video start करने से पहले अगर आपने subscribe नहीं किया हुआ है अभी तक मेरे चैनल को तो guys चल्दी से subscribe कर लो और इसके साथ जो पैला icon है इसको भी प्रेस कर लेना तो इससे मेरे आने वाली हर videos की notifications आपको मिलती रहेगी सबसे first hack में इनोंने ली है disposable plates और एक glass bottle और इनको glue gun लगाकर इनोंने एक बनाया है storage organizer तो यह hack बहुत अच्छा है कि आप paste material से ऐसा storage organizer बना सकते हो तो आप देख सकते हो मैं ऐसे disposable plates ले रही हूं आप कोई भी plates ले सकते हो simple भी white color की भी आप ले सकते हो यह मेरे पस decorated plates पड़ी जो मैंने decor की थी घर पर spray paint से तो यह plates का मैं यूज कर रही हूं और उसकी अपर मैं ले रही हूं एक glass bottle तो bottle आप कोई भी size की ले सकते हो और उसकी size में आपको cut कर लेनी है disposable plate तो जैसे कि उन्होंने अपनी वीडियो में दिखाया आपको plate center से cut करनी है और उसके बाद कोई भ से इसको हम paste कर देंगे तो देखते हैं यह hack वो करता है या फिर नहीं मुझे देखने में यह hack बहुत अच्छा लगा कि जो भी waste material से आप घर पर as a storage organizer बना के रख सकते हो तो सबसे पहले इसको हम center में से cut कर देंगे जैसे उन्होंने अपनी वीडियो में तिखाया और इसको करने के बाद हम इसके अपर लगाएंगे glue gun और glue gun की help से हम इसको अच्छे से इसके अपर paste कर देंगे तो मेरी glue gun हो चुकी है करम अब इसके अपर मैं लगाऊंगी थोड़ी सी glue gun और इसको अच्छे से पेस्ट कर दूंगी plate के ऊपर तो यह hack बहुत इंट्रस्टिंग है पर पेस्ट करना है वाव गाइस यह भी बहुत अच्छा बनकर रडी हुआ है अप देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है यह आप इसको भी आप इसको आज़र की तरह भी कर सकते हो जो हमारे tic tac pins वे गारा होती है guys हमें टाइम पर नहीं मिलती है मेरे साथ तो हमेशा ऐसे होता है जब भी मुझे पिन लगानी होती अपनी हेर पर मुझे पिन नहीं मिलती है इदर उदर वो पड़ी कुम हो जाती है तो इसके आप अपर अच्छे से रख सकते हो अ आपके हैक ज़रो ट्राइ करना गाइस मुझे यह बहुत अच्छा लगा और आपके जो ब्यूटी ब्लेंडर्स होते हैं हेर पिन्स होती है कोई भी असेसरीज मेकप असेसरीज हेर असेसरीज वो आप इसके अपर स्टोर करके रख सकते हो और इसके साइड पे जो से तो इसकी वीडियो आप चैक आउट कर सकते हो निचे डिलिस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है इनोंने लिए है अगेन एक डिस्पॉसेबल प्लेट और इसको हर शेप में कट किया है और यह हैक में मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप एक डिस्पॉसेबल प्लेट को ऐ अगर आप सिंपल लेना चाहते हो ता आप सिंपल प्लेट का यूज भी कर सकते हो और इसको अब हम कट करेंगे हार्ट शेप में तो मुझे इसको हर शेप में बनाने के रज़िए। इसको हर्ट शेप में बनाने की अगरा आप सिंपल प्लेट का लेकि आप सिंपलिए। करने कि लिए वी देन के बाद हम सारी प्लेट को सेस्ट के बाद हम एक नीदल रे सकते खर को शव हे बीदे ८र चाहिए चेंडेरी घरों के लिए झाल को गटर करने के लिए तो ये जो मैंने प्लेट का यूज खिशा का है ये फोड़ी सी स्टरोंगेव गट franc प्लेट को ऐसे कट करने में बट ये बिलकुल वैसा बनकर रड़ी हो गया है ये हार शेप में पनकर रड़ी हो गई है प्लेट तो जैसे उन्होंने अपनी वीडियो में दिखाया आप ऐसे हार शेप में इसको रड़ी कर सकते हो और ये H locks मुझे बहुत अच्छा लगा और आगे आपको क्या करना है यह जो center वाला portion है इसको भी हम needle की help से cut कर देंगे तो जैसे उन्होंने दिखाया आपको center में से भी इसको cut करना है needle की help से यह सारी plate को हम cut कर यह वाला सारा portion भी हमे needle की help से cut कर देना है तो guys मैंने इसको cut कर दिया है अब यह बिलकुल acid ready होगी है जैसे उन्होंने अपनी वीडियो में दिखाई थी और इसको हम करेंगे थोड़ा सा paint तो आप इसके अपर कोई भी acrylic paint से इसको paint कर सकते हो या फिर अब कोई भी normal color से इसको paint कर सकते हो तो इसके ओपर अब हम करेंगे paint तो मैं यहां पर करूंगी green color का acrylic paint इसको paint करने के बाद उन्होंने इसके अपर लगाए थे white color के पर्ल्स बट अभी मेरे पास पर्ल्स नहीं है तो मैं इसके अपर लगा रही हूं glitter, sparkle, glitter आप कोई भी color का यूज कर सकते हो मेरे पास अभी यह silver color का glitter था तो मैं इसके अपर sprinkle कर दूँगी silver glitter आप कोई भी यूज कर सकते हो जो आप लगाना चाहते हो इसकी अपर और अगर आपके पास पॉल्स है तो आप पॉल्स से इसको decorate कर सकते हो guys आप लगाइज यह कितना अच्छा बनकर रडी हुआ है मुझे यह हैक बहुत पहुता है। बहुत अच्छा लगा आप यह सा हार शेप में कुछ भी रिकोर सेंटर पीस या पर शॉप इस बना कर घर पर रख सकते हो तो मुझे यह बहुत अच्छा लगा आप यह हैक जरूर ट्राइक करना इसके अपर उन्हें ग्लिटर नहीं लगाई थी तो मैं फोई से इसके आप पर ग्लिटर लगा के इसको और भी शाइनी बना दिया है अगर आप ग्लिटर लगाना चाहते है आप ग्लिटर एड कर सकते हो अधरवाइस आप ऐसे भी इसको बना के अपने घर पर रख सकते हो तो यह हैक मुझे बहुत अच्छा लगा कि कोई भी वेस्ट इस पॉज़ प ओके तो next hack में इन्होंने लिया है एक empty jar और उसका लिया है इन्होंने उपर वाला cap और लिया है एक rubber का toy कोई भी rubber का toy आप यूज़ कर सकते हो और इसके बाद इन्होंने इसको किया है spray paint तो यह hack हम try करके देखते हैं guys तो मैं यहां पर ले रही हूँ एक jar तो यह jar मैंने थो करोगे तो भी आप इस वीडियो का link मिल जाएगा आपको और इसका हम cap लेंगे और उसके बाद मैं एक toy लोंगी rubber का कोई भी toy आप यूज़ कर सकते हो और इसको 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 अपर glue gun की है आप से मैं paste कर दूँगी और फिर हम इसको करेंगे spray paint तो देखते हैं क्या यह hack walk करत करने से पहले आपको नीचे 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 पर रख लेना है गाई अगर आप बिगनर्स हैं आपने कभी spray paint नहीं किया है तो आप नीचे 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 पर रख लेन ताकि आपका कोई भी cloth messy ना हो या पिटेबल messy ना हो तो नीचे पर रख के आप इसको अच्छे से spray paint कर सकते हो और spray paint करने के बाद कम से कम आपको 15-20 minutes के लिए इसको dry होने के लिए छोड़ देना है ताकि अच्छे से सेट हो जाए और अब मैं इसको रख दूँँगी कम से कम 20 minutes के लिए सेट होने तक ओके गाइस तो यह hack भी walk करता है यह hack भी मुझे बहुत अच्छा लगा गाइस कि आपका यह जो कोई भी mason jar घर पर वेस्ट jar होते हैं सब्सक्राइब कर सकते हो इसकी मैंने वीडियो बनाई हुई है अगर आप तक मेने देख न चाहे हो लिए उप वीडियो से आप अब ऊच्छा च्यार मैंने एलらडेडी वीडियो बनाई हुई है और इसका जपरवाला क्या है इसको आप ऐसे देकोर अंदके रख सकते हो cœur आप ये hack दो ट्राइक करना गाइस कितना cool लग रहा है इतना प्यारा लग रहा है इसको पेंट करने के बाद तो मेरे पास golden color जो spray paint था फो खतम हो गया था तो मैंने इसको ब्लाक ब्लाक का spray paint किया आपके पास यह बिल्कुल वेस्ट मैंटीरियल से रडी हो गया है आप इसको अपने ड्रेसिंग टेबल पर रख सकते हो गाइस तो यह मुझे बहुत अच्छा लगा और इसकी वीडियो आप चैक आउट कर सकते हो तो इसकी वीडियों तरफ से है बिग थाम्स अप यह और नेक्स्ट हैक में इन्होंने लिया है एक एंप्टी ग्लास जार और इसकी अपर लगाई है टेप और टेप लगाकर इन्होंने लगाया है टूथ पेस्ट और इसको बनाया है कैंडल हॉल्डर तो यह हैक मुझे बहुत अच्छा लगा आप क्या कर सकते हैं पोई भी ऐसी ले सकते हो यह यहां पर मैं ले रही हो मिक्स्ट जैम की बॉटल जो की खाली वेस्ट पड़ी थी मेरे घर पर और इसके अपर मैं लगाऊंगी थोड़ी सी टेप और उसके बाद टेप लगाने के पाद हम इसके आपर लगाएंगे टूथ पेस्ट इसको टेप से cover करने के बाद अब मैं इसके ओपर लगाओंगे toothpaste तो toothpaste आप कोई भी color का यूज कर सकते हो उन्होंने white color का use किया था तो मैं यहां पर white color का toothpaste यूज कर रही हूँ और उसके बाद मैं लोंगी एक sponge और sponge की help से मैं इसके ओपर लगा दूँगी toothpaste तो ये hack भी मुझे अच्छा लगा बट मुझे ये नहीं पता कि ये toothpaste उतर जायगा या फिर ऐसरीस ही लगने वाला है तो चलिए हम देखते हैं कि ये या फिर यह एक देखने में वैसे ही लगा हमें तो टूथ पेस्ट अप लगा सकते हो पूरे जार के उपर और उसके बाद आपको टेप इसके उपर से उतार देनी है ओके गाइस तो यह बनकर रेडी है हमारा मेसन जार तो इसको भी आप टेप लगा कर कोई भी सालो टेप लगा कर ऐसे टेकुरेट कर सकते हो और इसके अंदर कैंडल लगा के कोई भी मिनी कैंडल टी लाइट कैंडल लगा कर इसको चला सकते हो बट जो इसके अपर हमने टूथ लगाया है guys, यह अगर आप हाथ लग तो यह उतर जाता है और आपके हाथ पर लग जाएगा, तो आप क्या कर सकते हो आप एक हैक ट्राइ कर सकते हो, आप इसकी ओपर हेます, तो यह बिल्कुल भी नहीं उत्रेगा, और इसको रॉहने के लिए रखते हैं अच्छी तरह से, फिर तो गाई अगर आप hair spray नहीं करोगे तो यह toothpaste आपके हाथ पर लगता रहेगा बार बार तो आप इसके ओपर थोड़ा सा hair spray कर सकते हो उन्होंने अपनी वीडियो में नहीं दिखाये था बट इसके उपर अगर आप थोड़ा सा hair spray कर लोगे guys तो यह बिल्कुल भी खराब नहीं होगा तो गाइज आप इसके आपड हेयर स्प्रे करके इसको अच्छे से सैट होने के लिए रखते हैं कुछ ताइम और उसके बाद आप इसको यूज कर सकते हो फिर यह तूथ पेस्ट बिल्कुल भी नहीं उत्रेगा और यह hack भी वोग करता है पठाव उन्हें हेयर स्प्रे का यूज नहीं किया था आप हेयर स्प्रे का यूज कर सकते हो और इस hack के लिए मेरी तरफ से है था बिग थाम्स अप और यह गाइज that was it for today's video और 5-Minute Craft के यह Home Decor hacks सारे वोग करते हैं और सारे hacks मुझे बहुत अच्छे लगे और आप मुझे comment करके जरूर बताना कि आपको इन में से सबसे जाला hack कौन सा अच्छा लगा और आप कौन सा hack ट्राई करोगे अपने घर पर और गाइस मैं प्रियंका मिलती हूँ आपको मेरी next videos में देख केर love you and bye